हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel programming with Vishal. So friends, सबसे पहले तो मैं सॉरी बोलना चाहूँगा क्योंकि लास्ट अराउंड फाइव डेज से कोई भी वीडियो नहीं आया मेरा। मैंने ऑलरेडी जो मेरा चैनल है वहाँ पे मैंने पोस्ट भी डाल चुका था इस बारे में कि एक्चुअली थोड़ी सी मेरी तबीयत ख़राब थी और कुछ मैं बिज़ी भी था, जिस वजह से पिछले काफ़ी दिनों से मैं कोई वीडियो बना नहीं पाया हूँ। और finally I am back again और uh, अब से अगेन आपको Laravel की जो हमने सीरीज़ बनाई है, सीरीज़ स्टार्ट करी है हमने, उसके आपको वीडियोस जैसे कंटिन्यूसली पहले आपको वीडियोस मिलते थे अभी भी वैसे ही मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। सो फ्रेंड्स, जो लास्ट वीडियो था उसमें हम लोगों ने ये देखा था कि जो हम हम ब्लॉग बनाने वाले हैं Laravel में, मैंने उसके लिए आपको ये बताया था कि कैसे आप टेम्पलेट्स को डाउनलोड कर सकते हैं इंटरनेट से, जहां पे हम लोगों ने फ्रंट एंड के लिए और एडमिन पैनल के लिए टेम्पलेट्स को डाउनलोड किया था। आज के वीडियो में हम लोग ये करने वाले हैं कि जो ये एडमिन की टेम्पलेट है, क्योंकि हम एडमिन पैनल से चलेंगे, पहले एडमिन से डेटा डालेंगे तभी वो फ्रंट एंड पे दिखेगा। तो आज के वीडियो में हम लोग बेसिकली ये करेंगे, ये देखेंगे कि कैसे अगर हमें हमारी एडमिन की टेम्पलेट को सेटअप करना होगा तो हम वो कैसे करेंगे। एडमिन की टेम्पलेट के लिए मैं अगर आपको ये दिखाऊं, मैंने यहाँ पे तीन पेजेस लिए हैं अभी। एक तो रहेगा हमारा लॉगिन का पेज और एक रहेगी हमारी टेबल। तो देखिए ये हमारा लॉगिन का पेज हो जाएगा और ये हमारी टेबल बन जाएगी जहाँ पे हम कैटेगरी और पोस्ट जिसकी हमने डेटाबेस में टेबल बनाई है उसका डेटा दिखाएंगे। और ये फॉर्म जो है हमारा, यहाँ से हम इस फॉर्म का यूज़ करेंगे हमारा जो डेटा है वो सबमिट करने के लिए। पर यहाँ पे सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो पहले हम ये देखते हैं कि अगर हमें ये पेजेस को बेसिकली ये टेम्पलेट को अगर Laravel में डालना होगा, Laravel में इंक्लूड कराना होगा, तो हम किस तरीके से कर सकते हैं। क्योंकि जब हम कोर PHP की बात करते हैं तो वहाँ पे तो नॉर्मली यही होता है कि हम फाइल लेते हैं और उसको सीधा हमारे कोड में डालते हैं, इंक्लूड करते हैं और काम स्टार्ट कर देते हैं। पर जब मैं Laravel की बात करता हूँ तो यहाँ पे जो टेम्पलेट है उसको यूज़ करने का भी एक थोड़ा सा अलग तरीका होता है, तो उसको देखेंगे हम कि कैसे हम उसे इम्प्लीमेंट करेंगे। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि हम यहाँ पे चलते हैं हमारे कोड में। अच्छा, कोड से भी पहले एक काम तो ये कर देते हैं कि हम Laravel जो है हमारा, आ, मैंने अभी तक उसको जो हमें एक Laravel को जो सेटअप करना पड़ेगा वो मैंने किया नहीं है। तो मैं सबसे पहले तो Laravel न्यू ब्लॉग नाम से बना के इसे जो हमारा सेटअप का प्रोसेस है वो स्टार्ट कर देता हूँ। तो ये क्या करेगा Laravel न्यू ब्लॉग, ये बेसिकली हमारा जो Laravel है उसे सेटअप करने का काम यहाँ पे कर देगा। तो ये प्रोसेस चलते रहने देते हैं, तब तक हम लोग हमारा जो एडमिन पैनल में क्या करेंगे वो सब देख लेते हैं। तो आ, मैं आपको लोगों को एक बार दोबारा दिखा देता हूँ। तो ये रहा मेरा कोड, जहाँ पे जो मेरा एडमिन पैनल है उसकी टेम्पलेट है ये। तो जो लास्ट टाइम मैंने आपको दिखाई थी वो कुछ इस तरीके से हमारी टेम्पलेट्स का जो बिल्ड था वो वो कहाँ गया प्रोडक्शन, वो ये फाइल्स थी। तो ये फाइल्स को मैंने क्या करा है कि इसमें से जो पेजेस की मुझे रिक्वायरमेंट थी और उसके जितने कंटेंट की रिक्वायरमेंट थी उसको लेके मैंने एक ये फाइनल का जो मेरा फोल्डर है ये बनाया है, जिसमें हमारे पास जेएस का फोल्डर है, इमेजेस का फोल्डर है, फॉन्ट्स का फोल्डर है और सीएसएस का फोल्डर है, और जो कोड की फाइल है वो ये है। तो अभी क्या करते हैं, एक बार देख लेते हैं कि किस किस सेक्शन की हमें ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा एक बार डेटाबेस में टेबल देख लेते हैं कि हमने क्या बनाया था। एक तो हमने ये पेजेस बनाया है, इसको तो मैं बाद में देखता हूँ। तो एक हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ये पोस्ट का डेटा और एक हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ये कॉन्टैक्ट का डेटा, सॉरी पोस्ट का डेटा, पोस्ट और कहाँ गया पोस्ट हमारा ये, अच्छा सॉरी। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है देखना कि ये पोस्ट का कैसे करेंगे। तो एक बार देखते हैं कि ये कितना सेटअप हुआ है। ओके चलिए, बिल्ड मेरा यहाँ पे कंप्लीट हो गया और एक बार इसको स्टार्ट कर लेते हैं। PHP artisan serve port one triple zero. Sorry मुझे ब्लॉग के फोल्डर में जाना पड़ेगा पहले, cd blog. चलिए स्टार्ट कर देते हैं। ये हमारा स्टार्ट हो जाएगा वन हंड्रेड पे, तो मैं कोलन वन। चलिए सक्सेसफुली हमारा जो Laravel को सेटअप करने का काम था वो तो हो गया, ठीक है जी। अब अगला काम क्या है कि हमारी ये जो कोड है बेसिकली कौन सा वाला कोड, ये ब्लॉग HTML के अंदर जो हमारा एडमिन के अंदर जो फ्रंट वाला कोड है इसको अभी देखते हैं कि कैसे हम इंटीग्रेट करेंगे हमारे यहाँ पे। तो मैं सबसे पहला तो एक काम करता हूँ कि ये तीनों जो पेजेस हैं मेरे इन्हें ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद ये जो तीन फाइल हैं ये इन्हें मैं लेता हूँ। ये ध्यान से आपको देखना पड़ेगा कि क्या कर रहे हैं हम। तो सबसे पहला काम तो हम ये करते हैं कि ये जो एसेट्स हैं इसको सेट कर लेते हैं। तो इसके लिए मैं क्या करने वाला हूँ कि मैं चलूँगा यहाँ पे Laravel में, ब्लॉग हमने बनाया है, इसके अंदर है पब्लिक का फोल्डर। तो ये जो पब्लिक का आपका फोल्डर है इसके अंदर हम हमारा जो फ्रंट एंड का काम होता है वो करते हैं। अभी ये जो CSS डाल रहा हूँ मैं ये एडमिन के लिए डाल रहा हूँ, इसके लिए मैं यहाँ पे एक फोल्डर बना ले रहा हूँ admin underscore A S S E T asset. जो मेरी C S S font images J S जो भी थी ये पब्लिक के अंदर एसेट्स, ये एडमिन अंडरस्कोर एसेट्स में एसेट में मैंने डाल दी। जब मुझे फ्रंट का काम करना होगा तो मैं एक फ्रंट अंडरस्कोर एसेट नाम से फोल्डर बना लूंगा, उसमें सब डाल दूंगा। चलिए एक काम करते हैं, एक और हमारा ओपन कर लेते हैं, डी सी डी Laravel blog. चलिए इधर आ गए। अब अब हमें एक एक करके यहाँ पे कुछ चीज़ों को डिफाइन करना पड़ेगा। सबसे पहला काम मैं ये कर रहा हूँ, अभी के लिए मैं सिर्फ मेरे जो टेम्पलेट्स हैं उनको बना रहा हूँ। तो टेम्पलेट्स देखिए मुझे किस किस चीज़ के चाहिए होंगे। एक मुझे लॉगिन का पेज बनाना पड़ेगा, लॉगिन के बाद एक मुझे पोस्ट का पेज बनाना पड़ेगा, एक पोस्ट को एडिट का पेज बनेगा, एक पोस्ट को ऐड का पेज बनेगा। फिलहाल के लिए ये जो मेरा काम है ये मुझे पेजेस को सेट करना है इनिशियल लेवल पे। टेबल वाइज चलूं तो एक सेम टू सेम चीज हमें पेज के लिए भी करनी पड़ेगी, पेज और एक कॉन्टैक्ट का जो डेटा आएगा वो मेरा आएगा। तो इसके लिए सबसे पहला काम तो हम क्या करते हैं कि हम चलते हैं राउट्स में, वेब में, और यहाँ पे मैं कुछ चीजें डिफाइन कर लेता हूँ। सबसे पहले तो मैं बोल देता हूँ राउट, और यहाँ पे बोल देता हूँ मैं व्यू एडमिन लॉगिन। जब भी ये चीज आएगी तो हमें क्या करना होगा, एडमिन का एक जो लॉगिन का एडमिन के अंदर एक फंक्शन बना लेंगे कोई हम, उसको जो है यहाँ से व्यू से कॉल करा लेंगे जब भी हमारा ये यूआरएल होगा। तो इसके लिए हमें कंट्रोलर बनाना पड़ेगा, एक कंट्रोलर में ही हम ये एक्टिविटी करेंगे। तो मैं यहाँ पे एक कंट्रोलर बना लेता हूँ, admin underscore auth at the rate login. ये मैंने यहाँ पे एक फंक्शन बना लिया, ठीक है जी। इसके अलावा और कौन-कौन से फंक्शन की रिक्वायरमेंट होगी वो भी देख लेते हैं। एक हमें पोस्ट की रिक्वायरमेंट होगी, यहाँ पे पोस्ट, एडमिन के अंदर पोस्ट। तो एडमिन के अंदर जब भी मेरा पोस्ट दिखेगा तो उसके लिए मैं एडमिन, एडमिन पोस्ट नाम का एक ये कॉल करूंगा, इसके अंदर मैं पोस्ट नाम का फंक्शन कॉल कर लूंगा। पोस्ट हो गया हमारा। इसके अलावा हमने क्या बात करी थी, पोस्ट एडिट। तो हमने बोला जब भी यहां से पोस्ट एडिट आएगा तो इसके अंदर का पोस्ट एडिट आ जाएगा, जब भी यहां से पोस्ट ऐड होगा तो पोस्ट ऐड वाला कॉल हो जाएगा। चलिए ये एक बार हम जितना हमने ये लिखा है इतने को हम एक बार सेट कर लेते हैं और यहाँ पे चेक कर लेते हैं ये कैसे चलेगा। अच्छा, इसको मैं एडमिन पोस्ट कर देता हूँ। स्पेलिंग मेरी A D M I N, ये कुछ गड़बड़ हो गई, कोई बात नहीं, मैं इसे ठीक कर लेता हूँ। ये तो हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे कंट्रोलर बना रहे हैं। अगर आप चाहें तो आप ये काम कर सकते हैं कि अलग-अलग फोल्डर बना सकते हैं कंट्रोलर के, और अगर आप उसके अंदर भी यहाँ पे डालना चाहें तो आप उसके अंदर भी डाल सकते हैं, आपका मन है, जैसे आप करना चाहें आप कर सकते हैं। सबसे पहले हम एडमिन ऑथ के लिए एक बना लेते हैं यहाँ पे। चलिए, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कंट्रोलर बना लेता हूँ जिसकी कमांड है PHP artisan make कंट्रोलर और कंट्रोलर का नाम। कंट्रोलर का नाम मेरा ये है, एंटर करेंगे, देखेंगे कुछ एरर है या क्रिएट हो जाएगा। चलिए कंट्रोलर हमारा सक्सेसफुली यहाँ पे क्रिएट हो गया। अभी एक बार चलते हैं हमारे ऐप में। ऐप के अंदर HTTP, HTTP के अंदर कंट्रोलर, और ये हमारा जो कंट्रोलर है यहाँ पे बेसिकली बन गया। चलिए ये हमारी सेट है कहानी यहाँ पे। अभी ये जो कंट्रोलर है हमारा, आ, ये हमारा यहाँ पे आ गए हम। इसके अंदर एक फंक्शन बना लेते हैं लॉगिन नाम से, जिस पे मैं बोल देता हूँ इको यस बोल देता हूँ। या फिर एक काम हम और भी कर सकते थे, मुझे अभी रियलाइज हुई ये चीज़ कि हम लोग जब ये कॉल कर रहे हैं तो यहाँ से हम इसको कॉल करने की जगह अगर ये चाहते तो हम इसके डायरेक्टली फंक्शन भी कॉल करा सकते थे, हमारे ऊपर था वो, हम वो भी कराना चाहें तो वो भी करा सकते थे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम क्या कर सकते थे यहाँ पे कि जब भी ये क्लिक होता है तो हम इसके अंदर डायरेक्टली, क्योंकि अभी के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं ना कि हम लोग सिर्फ चेक कर रहे हैं कि क्या प्रोसेस रहेगा, तो हम इसके लिए कुछ ऐसा भी कर सकते थे कि एडमिन के अंदर लॉगिन नाम का एक व्यू कॉल करा देंगे हम। ये डायरेक्टली यहाँ से व्यू भी कॉल कराना चाहें तो हम वो भी कर सकते थे, वैसे हमारे ऊपर है ये। तो मैं एक काम करता हूँ, कंट्रोलर पे ना जाके व्यू पे ही चलता हूँ। अभी ये जो कंट्रोलर हमने बनाया है ना, इसको बाद में इसका यूज़ कर लेंगे। अभी के लिए मैं सिंपल बस खाली कुछ इसी तरीके से कर दे रहा हूँ, जिससे कि आप लोगों को थोड़ा सा ईजी हो जाए बेसिकली। तो एडमिन के अंदर पोस्ट, एडमिन के अंदर पोस्ट एडिट और एडमिन के अंदर पोस्ट एड, कुछ ये हमने यहाँ पे व्यू बना ली। हमने बोला जब भी ये चीज आएगी तो ये व्यू को कॉल करा दिया जाए। चलिए एक बार चलते हैं व्यू के फोल्डर में और ऐप ब्लॉग रिसोर्स में आएंगे, व्यू में आएंगे, यहाँ पे एक बना लेता हूं मैं एडमिन नाम से। चलिए एडमिन बन गया। एडमिन में चेक करने के लिए सब कुछ ठीक है ना, तो मैं एक बना लेता हूं यहाँ पे लॉगिन नाम से, और इस लॉगिन को मैं कुछ भी असाइन कर देता हूं, लेट से कुछ भी डाल दिया। चलिए अब एक बार इसको यूआरएल को एक्सेस करके देखते हैं ये ऐसे होगा कि नहीं होगा, या हमें यहाँ पे कुछ चेंज करना पड़ेगा। मैं पहले ही आपको मैंने बोल दिया कि चलेगा या फिर कुछ चेंज करना पड़ेगा। तो ये हमारा बराबर यहाँ से सेट हो गया। अच्छा एक चीज और, अगर मैं इसको डॉट कर देता तो ये क्या चलता, तो भी चलता। आपके ऊपर है, आप स्लैश का यूज करना चाहें स्लैश भी कर सकते हैं, आप डॉट का यूज करना चाहें डॉट भी कर सकते हैं। यहाँ पे Laravel जो डॉट का यूज करता है वो बेसिकली यही बताता है कि इस फोल्डर के अंदर ये है, आपके ऊपर है, जो आप यहाँ पे इंप्लीमेंट करना चाहें आप कर सकते हैं। चलिए लॉगिन के लिए मैं क्या करूंगा, ये जो लॉगिन का ब्लेड बनाया है इसके लिए मैं ये करने वाला हूँ यहाँ पे कि जो मेरा लॉगिन का HTML है ये पूरा इस पर डंप कर देता हूँ।
अब जब मैं देखिए एडमिन पैनल की बात कर रहा हूँ, अगर मैं आपको ये टेम्पलेट दिखाऊं मेरा, तो मेरा अगर आप फॉर्म और ये टेबल देखेंगे तो इसका जो लेआउट है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है, लेकिन जब आप लॉगिन वाले की बात करेंगे तो ये देखने में बिल्कुल अलग है। तो मैं क्या करने वाला हूँ, आपको अगर ध्यान हो तो मैं एक बार आपको वैसे दिखा देता हूँ। मुझे पता नहीं कि आप लोगों में कितनों कित, आप, आप लोगों में से कितनों को ध्यान है वो चीज़ कि हमने, हम लोगों ने यहाँ पे एक वीडियो बनाया था। कहाँ गया मेरा वीडियो, जिसमें हमने ये ब्लेड डायरेक्टिव के बारे में चेक किए देखा था और यहाँ पे मैंने आपको लेआउट टेम्पलेट के बारे में भी बताया था। तो हम लोग क्या करने वाले हैं कि लॉगिन पेज के लिए तो नॉर्मल अपना व्यू रखेंगे। रीलोड करता हूँ मैं पेज, अभी यूआई थोड़ा सा ख़राब आएगा, वो सीएसएस सेट नहीं है इसलिए। लॉगिन पेज के लिए मैं पूरा ये रखने वाला हूँ और इनर पेज के लिए मैं पूरा जो यहाँ पे एक लेआउट का यूज़ करूँगा और उसको इम्प्लीमेंट करके देखूंगा कि कैसे हमारा ये चलेगा। अच्छा, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अब अगर आप यहाँ देखें, कंट्रोल यू करें तो ये जो फाइल्स हैं, ये फाइल्स क्या देख रही हैं कि ये इस फोल्डर के अंदर होना चाहिए, पर हमारी जो सीएसएस है वो तो हम लोगों ने पब्लिक फोल्डर में डाली हुई है। तो यहाँ से ना हमें उसे कॉल करने के लिए उसका थोड़ा सा जो कोड है वो चेंज करना पड़ेगा। कैसे करेंगे इसे, थोड़ा ध्यान से देखिएगा आप। ये यहाँ पे हमने बोला A S S E T asset, और इधर से मैंने जो मेरा ये एसेट है इससे मैंने बंद करा और इसके बाद मैंने ये डाला। एक बार देखेंगे अभी क्या होता है। कंट्रोल यू करते हैं एक बार, तो कहाँ गया मेरा कोड, ये देखिए ये यहाँ तक तो आया, इसने कुछ इस तरीके से तो लिया ये यहाँ से। चलिए ठीक है, अब यहाँ पे बस एक काम और करना पड़ेगा हमें। अगर आपको ध्यान हो तो हम लोगों ने ये पब्लिक के अंदर एडमिन अंडरस्कोर एसेट में हमारा डेटा डाला है, तो ये फोल्डर भी मुझे लेना पड़ेगा। चलिए ले लेते हैं, अभी देखते हैं एक बार। देखिए सीएसएस चेंज हुई, अगर आप रीलोड करेंगे तो देखिए ये फाइल अब यहाँ पे मिलने लग गई। चलिए हमें समझ में आ गया। अब अब हम कॉपी करेंगे और इधर पेस्ट कर देंगे और इसको भी इधर ले लेते हैं और इसको भी मैं इधर डाल देता हूँ और इसको भी इधर डाल देता हूँ। रीलोड करेंगे एक बार। चलिए लॉगिन की तो जो हमारी टेम्पलेट है वो हमारी यहाँ पे सेट हो गई। तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, जब भी आप ये चाहते हैं कि पब्लिक का फोल्डर कॉल करना है तो आपको ये एसेट लिखना पड़ेगा यहाँ पे, और इसके बाद आपको आपकी जो फाइल है वो कॉल करनी पड़ेगी। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो हमने कर्ली ब्रेसेस लगाए हैं। तो ये बेसिकली सिंटेक्स है यहाँ पे Laravel का, जब भी उसे कोई फाइल इंक्लूड करनी होती है। चलिए यहाँ पे काम करते हैं, ये जो फाइल्स है ना हमारी बहुत सारी खुली हुई हैं, तो मैं जो यूज़ की नहीं है ना उन्हें बंद कर दे रहा हूँ। लॉगिन का तो हमारा काम हो गया, ठीक है।
अब अगली चीज़ कौन सी है हमारी, टेबल के बारे में चीज़ है। तो मैं ये कॉपी करता हूँ यूआरएल इस पर और इसे डाल देता हूँ। देखते हैं एरर आएगी, नॉट फाउंड आ रहा है, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि हमने ये बनाया नहीं है ब्लेड। तो हम इधर आते हैं, रिसोर्स में चलते हैं, व्यू में चलते हैं, एडमिन में आते हैं। चलिए ये आ गया। अब मैं यहाँ पे एक फोल्डर बना रहा हूँ लेआउट नाम से। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान से देखिएगा आप। और यहाँ पे मैंने एक फाइल डाल दी लेआउट नाम से, लेआउट डॉट ब्लेड। कट किया मैंने इसे और मेरा ये जो फॉर्म है इसका मैंने पूरे का पूरा HTML जो था वो यहाँ डाल दिया। और HTML डालने के बाद ये जो था मेरा, इसको मैंने यहाँ से इंक्लूड करा लिया। इसको भी इंक्लूड, ये तो कुछ अलग सा पाथ ले रहा है, डेटा टेबल को ले रहा है ये, ठीक है, इसको तो हम ऐसे ही रहने देते हैं। इनको मैं चेंज कर देता हूँ सबको और इसको क्लोज करना पड़ेगा, तो मैं यहीं से कोड ले लेता हूँ ब्लेड, और इधर मैं ये डाल देता हूँ। चलिए ये हमारा सेट है। एक बार जेएस भी देख लेते हैं नीचे जावास्क्रिप्ट की, जिनकी, अच्छा इसमें से एसेट तो मैंने लिखा ही नहीं, ये भी मुझे लिखना पड़ेगा क्योंकि इसी फोल्डर में मेरा सब कुछ पड़ा है। अभी हो सकता है कि कोई ये देख के बोले कि ये कि मैं क्या काम करता हूँ, यहाँ पे अगर मैं विजुअल वी एस कोड या कोई एडिटर लेता तो जल्दी हो जाता, तो वो आपकी चॉइस है, आप जो यूज़ करना चाहें आप कर सकते हैं। चलिए ये तो हमारा जो इंक्लूड करने का काम था वो तो हो गया। चलिए अब यहाँ पे अगर आप एक चीज़ देखें कि ये जो आपका लेआउट है, हम लोगों का लेआउट जो है, अगर आप यहाँ पे देखेंगे इन दोनों पेजेस को, तो इन दोनों का ये सब कुछ सेम है, बस ये जो राइट के अंदर का एरिया है ये चेंज हो जाता है। यहाँ पे अगर आप टेबल में भी इधर जाएंगे तो यहाँ पे भी आपको ये बॉक्स मिलेगा। तो हम क्या करेंगे, इस बॉक्स के जो अंदर का पूरा एरिया है उसको यहाँ से हटा देते हैं। अगर मैं इसको हटाने आऊँ, चलिए ये जो एरिया है ना मेरा, इसको मैं बेसिकली यहाँ से हटा दूंगा। तो ये हमारा लेआउट का यूज़ होने वाला है। लेआउट के बारे में जब मैंने आपको बताया था तो मैंने आपको यही चीज़ बोली थी कि इसको आपको रेफर करना पड़ेगा। अगर आपने .Net पढ़ा है तो मास्टर पेज से आप रेफर कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सेक्शन और इसका हम डाल देते हैं लेट्स से कंटेनर, कंटेनर डाल दिया मैंने। चलिए ये आ गया हमारा। अब क्या करते हैं हम, हमारा जो ये पेज था यहाँ पे हम बना लेते हैं दो पेज। एक बना लेते हैं पोस्ट के नाम से और एक मैं बनाने वाला हूँ, एक बार मैं देख लेता हूँ, एक तो पोस्ट के नाम पे और एक पोस्ट एडिट नाम से बना लेते हैं, या पोस्ट ऐड से बना लेंगे। चलिए पोस्ट ऐड, इसके लिए भी आप ये कर सकते थे। अगेन यहाँ पे अगर आप चाहते तो आप एडमिन के अंदर एक और फोल्डर भी क्रिएट कर सकते हैं, उसके अंदर भी आप डाल सकते हैं। जैसे कि अगर आप चाहें तो आप ये भी कर दीजिए, आप पोस्ट नाम से एक बना लीजिए, उसके अंदर ये दोनों डाल दीजिए। अगर आप इनको इस तरीके से भी यूज़ करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। एक हमारा पोस्ट का लिस्ट हो गया और एक हमारा ऐड के लिए हो गया। उस केस में मैं क्या करूँगा, इसका नाम बेसिकली चेंज करके इसको कर देता हूँ लिस्ट और इसको कर देता हूँ ऐड, क्योंकि अब तो हमें पता है जब हम ऐड करने की बात कर रहे हैं पोस्ट के अंदर है तो पोस्ट ही को ऐड करेंगे और तो किसी को करेंगे नहीं। उस केस में मुझे जो यहाँ पे है इसको थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा, तो मुझे यहाँ पे बोलना पड़ेगा इसके अंदर लिस्ट और इसको बोलना पड़ेगा यहाँ पे dot edit dot add, admin के अंदर पोस्ट, उसके अंदर लिस्ट। चलिए लिस्ट में आ जाते हैं। सबसे पहले इन दोनों को मैं एडिट कर लेता हूं। अब सबसे पहला काम क्या करते हैं, मैं ये पोस्ट को कॉल करता हूं। अच्छा, पहले से ही हमारे पास, तो ये एडमिन के अंदर पोस्ट हमारा क्यों कॉल नहीं हुआ? हमने बोला एडमिन, इसके अंदर पोस्ट, इसके अंदर लिस्ट, एडमिन उसके अंदर पोस्ट, उसके अंदर लिस्ट। एक बार देख लेते हैं क्या गड़बड़ है यहाँ पे। एडमिन है, एडमिन के अंदर हमने बोला पोस्ट, आ, मैं अगर स्लैश चलाऊं तो चल रहा है, नहीं ये चल नहीं रहा है। मैं एक बार क्रॉस चेक कर लेता हूँ क्या गड़बड़ है मेरा यहाँ पे। हम्म, हमने बोला एडमिन के अंदर पोस्ट, इसके अंदर लिंक। अगर मैं इसे लॉगिन से कॉल कराऊं तो ये हो रहा है, नहीं तो ये यहाँ से भी नहीं हो रहा है। हम्म, अच्छा, एडमिन का जो लॉगिन है वो बराबर हो रहा है, पर ये एक मिनट, इसको अगर मैं ऐसे कर दूं तो देखिए ये बराबर कॉल हो गया, पर वो ऊपर वाला जो है आपका कॉल हो ही नहीं रहा है। एडमिन के अंदर पोस्ट, हमने पोस्ट ही लिखा है, वो पता नहीं शायद कुछ मैं लिख गलत रहा था, पता नहीं क्या है। चलिए लिस्ट हमारा फाइनली आ गया। अब यहाँ पे हम लोग यूज करना चाहते हैं हमारा लेआउट को, तो हमें उसे स्पेसिफाई करना पड़ेगा at the rate E X T E N D S, extends करना पड़ेगा। यहाँ पे एक्सटेंड किसे करेंगे ये ध्यान रखना पड़ेगा, हमें बोलना पड़ेगा एडमिन, एडमिन के अंदर लेआउट, इसके अंदर लेआउट। देखिए एक बार रीलोड करेंगे तो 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 अनडिफाइंड कांस्टेंट कंटेनर, कहाँ पे अनडिफाइन आ रहा है लेआउट ब्लेड में, एक बार हम देख लेते हैं। Container undefined, sorry single quote में होना चाहिए था ये, और इसके आगे एक शो भी होना चाहिए था। चलिए देखिए ये आ गया आपका यहाँ पे, ठीक है। इसको भी मैं एट द रेट शो कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे अगर आप देखें अब क्या हुआ, आपका एक पूरा सेक्शन बन गया। अब पोस्ट के केस में क्या है, आपको टेबल दिखानी है, तो हम यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से बोलेंगे। ये सेम टू सेम चीज मैंने आपको जब हम लोगों ने स्टार्ट करा था और मैंने आपको टेम्पलेट्स के बारे में बताया था तब भी मैंने आपको यही बताया था। तो यहाँ पे हम बोलेंगे बेसिकली सेक्शन के लिए हम लोग बोल देंगे यहाँ पे at the rate section container, और यहाँ पे हम बोल देंगे at the rate end section, और इसके बीच में मैं ये जो पूरा मेरा टेबल का कोड है ये उठा के डाल देता हूँ। ये जो कोड है, या मैं अगर ये कोड छोड़ दूं तो ये जो कोड है इसको उठा के मैं इधर डाल देता हूं। अब एक बार देखिए क्या होता है। तो हुआ ये कि वो तो चला गया <laughs> ऊपर, ठीक है कोई बात नहीं, ऊपर चला गया तो कोई बात नहीं, हम लोग उसे नीचे ले आएंगे। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ कि कहाँ पे क्या हुआ, कहाँ गया कहाँ गया। आ, इसको एक तो मैं बैकस्लैश कर देता हूँ, इसको मैं इधर कर लेता हूँ। थोड़ा सा इसका जो लेआउट है, यूआई है ना, वो थोड़ा सा ठीक कर लेते हैं, अलाइनमेंट बस ठीक कर लें इसका, फिर एक बार हम इशू देखते हैं। तो ये कुछ तो शायद मैंने गड़बड़ उठा लिया है। हम्म, मैं इसको उठा लूँ इससे अच्छा तो मेरे ख्याल से कुछ लेआउट गड़बड़ है इसका जो हमने कॉपी किया है, और इधर से मैं इसको हटा देता हूँ। चलिए ठीक है, वो ऊपर आ रहा है, कोई बात नहीं, उसको तो हम नीचे ले आएंगे, पर मेन हमारा ये था ये देखना कि ये कैसे हमारा ये चलेगा। चलिए अच्छा, शो को अगर हटा दें तो क्या होता है, तो भी आपका वो रह रहा है वहां पे, पर आइडियली आप शो वहां पे डालें तो अच्छा है। मैं अंडू कर देता हूँ कोड को, ठीक है जी। चलिए इसके बाद अब हमारा अगला काम ये है कि इसको थोड़ा सा ठीक ढंग से हम देखें कि हमें अगर इसको थोड़ा ठीक ढंग से लेके आना है तो हम उसे कैसे लेके आएंगे। आ, इसको एक तो जरा एंड कर देते हैं और वो ठीक हो गया, क्योंकि मुझे पता था वो स्पेलिंग मैंने नीचे जान गलती से वहाँ पे गलत डाल दी थी, उस वजह से खाली वो आ रहा था, उसको वो क्लोज नहीं मिल रहा था। अब देखिए लेआउट का फ़ायदा क्या मिला आपको, देखिए बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा है। अब अगर मैं इसको ऐड करता हूँ, देखिए फिलहाल तो कुछ है नहीं, क्योंकि ऐड के केस में भी मुझे उसे चेंज करना पड़ेगा। राउट मेरा कहाँ है, तो पोस्ट ऐड हमारा है यहाँ पे, देखिए ये है। अब देखिए यहाँ पे भी मैंने क्या करा, यही चीज़ डाली, बस ये वाला डिव ना डाल के इस बार फॉर्म डाल देता हूँ। देखिए कैसे फॉर्म डाल देते हैं, इधर चलते हैं और ये पूरे का पूरा ब्लॉक उठा लेता हूँ। देखिए क्या बढ़िया चीज़ बनाई है इन्होंने, लेआउट। फायदा आपको क्या मिला कि अब हमारी मेन टेम्पलेट एक ही है, मेन टेम्पलेट हमारी लेआउट है अब, पर फायदा हमें ये मिला यहाँ पे कि हमने ये जो बीच का एरिया है, खाली ये वाला एरिया है, इसको डायनामिक कर दिया यहाँ से। इसको डायनामिक करने की वजह से क्या हुआ कि हमारा ये गेम सेट हो गया। अब अब मेन आपकी फाइल ये यूज हो रही है और जो जहां पे भी आपका कंटेनर आ रहा है वहां पे आपका जो कोड है कुछ इधर तरीके से कॉल हो जा रहा है। तो आपको ये यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही अच्छी चीज मिल गई हमें यहाँ से इसको यूज करने के लिए। चलिए अब एक काम करते हैं, लेआउट पे चलते हैं और एक बार मैं सारा जो लेआउट है मेरा वो भी सेट कर लेता हूँ। यहाँ पे लिंक्स हैं बेसिकली जो, तो मेरा हाइपर लिंक को मैं यहाँ पे सेट कर लेता हूँ ए एच, ये तो हो गया मेरा होम, यानी कि ये हो गया मेरा एडमिन स्लैश पोस्ट कर देते हैं इसे, एक बार मैं देख लूँ, एडमिन स्लैश पोस्ट। इसको एक काम करते हैं एडिट करते हैं, इसको एक काम करते हैं ऐड करते हैं, थोड़ा ठीक से करते हैं हम भी, और इसको मैं लिस्ट करता हूँ।
चलिए लिस्ट में हमारा ये आ गया, ठीक है। अब यही सेम टू सेम चीजें मैं उधर डाल दूंगा। जैसे कि हम लेआउट में चलते हैं तो मैं इधर डाल देता हूँ लिस्ट। तो अब जब भी हम इस पे क्लिक करेंगे तो ये हमारे लिस्ट पे हमें ले जाया करेगा, ठीक है। अब जब भी हम इधर आएंगे और एक तो हमने कर दिया होम, या फिर मैं इसको कर देता हूँ पोस्ट। एक हमारा पोस्ट हो गया और पोस्ट के बाद एक हो गया हमारा कॉन्टेक्ट अस और एक हो गया हमारा पेज। ये तीन हमने यहाँ पे बना लिए। मैं इसको थोड़ा सा इंटरचेंज कर देता हूँ, देखिए ये हो गया। अच्छा, अब यहाँ पे जो पेज है इसको थोड़ा सा सेट कर लेते हैं। जैसे कि अगर मैं मेरे पेज में जाऊँ, कहाँ है हमारा पेज, ये रहा लिस्ट। तो यहाँ पे मैं एक तो इसकी जो हेडिंग है कहाँ है, ये रही हेडिंग, इसको कर देता हूँ पोस्ट। और हेडिंग क्या क्या चाहिए हमें ये सब सेट कर लेते हैं। हमारा पोस्ट में हमारे पास क्या है, टाइटल है, शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है, इमेज है और पोस्ट डेट है। तो हमने यहाँ पे क्या क्या ले लिया, एक तो सीरियल नंबर ले लिया और टाइटल ले लिया, शॉर्ट डिस्क्रिप्शन और डेट ले लिया और एक एक्शन ले लिया, जहां से हम एक्टिव डीएक्टिव वाला जो हमारा काम है वो कर सकें। एक एक मैं सबसे हटा दे रहा हूं, रीलोड करेंगे एक बार। चलिए, ये हमारी जो हेडिंग तो थी वो तो यहाँ पे हो गई सेट, ठीक है जी। इसके बाद अगली चीज, अगर जब हमारा ये डेटा ऐड हो रहा है, अच्छा इसके लिए मुझे स्लैश ऐड करना पड़ेगा, ये हो गया। अब यहाँ पे क्या करते हैं, एक पोस्ट के साथ में एक बटन दे देते हैं पोस्ट को ऐड करने का। तो ये जो मेरा है यहाँ पे अगर मुझे एक हाइपरलिंक देना हो, ऐड पोस्ट, तो इसका साइज बड़ा कर सकते हैं, थोड़ा करना है तो, या फिर इसे H2 कर देते हैं, सॉरी H2 नहीं H4 कर देते हैं, क्योंकि ऊपर वाला तो हमारा, अच्छा एक काम करते हैं, इसे अगर H2 कर दूं तो मैं क्या होगा, एक बार देखते हैं इसे H2 करने पे कितना बड़ा साइज हो रहा है। अच्छा H2 पे ये छोटा हो गया, ओके, इसको अगर H4 कर दें तो तो भाई उल्टा कर देते हैं, इसे H4 कर देते हैं, इसे H2 कर देते हैं। ऐसा क्यों हो रहा है मुझे नहीं पता, पर हो सकता है CSS में कहीं ये रूल डिफाइन हो, इस वजह से उल्टा चल रहा है। चलिए कोई बात नहीं, ऐसा रहने देते हैं। अब यहाँ पे ऐड पोस्ट का आ जाएगा, जैसी पोस्ट पे ऐड करेंगे तो हमारा जो पोस्ट है उसको हम ऐड करा देंगे। उसके लिए यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा एडमिन पोस्ट ऐड। अब जैसे ही मैं इस पे क्लिक करूंगा तो मैं फॉर्म पे पहुंच जाऊंगा। और इसी तरीके से जो हमारा लेफ्ट नेविगेशन है, यहाँ पे भी मैं एक स्लैश डाल देता हूँ। चलिए ये हमारा आ गया फॉर्म, और यहाँ पे मैं बोल दूंगा मैनेज पोस्ट। अब क्या-क्या फील्ड्स हैं हमारे पास जब मैं पोस्ट की बात करूंगा तो टाइटल है, शॉर्ट, शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है, लॉन्ग डिस्क्रिप्शन है। तो मैं यहाँ पे सेट कर लेता हूँ। तो एक तो हो गया हमारे पास टाइटल, टेक्स्ट, इसको मैं कर देता हूँ टाइटल, इसका एक नेम डाल देते हैं टाइटल। चलिए इसके बाद अगली चीज़ है हमारी शॉर्ट डिस्क्रिप्शन। तो मैं इसके लिए टेक्स्ट एरिया भी कर सकता हूँ, तो इसको कर देते हैं शॉर्ट DESC कर देते हैं, और यहाँ पे मैं एक टेक्स्ट एरिया डाल देता हूँ। शॉर्ट डिस्क्रिप्शन आ गया, और यहाँ से जो टेक्स्ट एरिया इसे बंद कर देते हैं। एक बार देख लेते हैं, ठीक है सब, चलिए परफेक्ट है। इसके बाद एक मेन डिस्क्रिप्शन है आपका, तो मेन डिस्क्रिप्शन के लिए यहाँ पे मैं लॉन्ग डिस्क्रिप्शन कर देता हूँ। चलिए जी, लॉन्ग डिस्क्रिप्शन भी हो गया। इसके बाद एक इमेज का बस यहाँ पे ऑप्शन आता है और एक डेट का चाहिए हमें। ड्रॉप डाउन की तो कोई ज़रूरत नहीं है तो मैं इसे हटा ही देता हूँ। एक हमें चाहिए इमेज का फील्ड, तो मैं इधर चलता हूँ और यहाँ पे कर देता हूँ इसे फाइल, और इसे कर देते हैं इमेज, और प्लेस होल्डर की कोई ज़रूरत है नहीं। चलिए ये इमेज आ गया, या फिर अगर मैं इससे CSS हटा ही दूं, चलिए ये भी ठीक है यहाँ पे। और ये हो गई आपकी इमेज। एक चाहिए यहाँ पे डेट, पोस्ट डेट, तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ इसे डेट।
एक इसको कर देते हैं हम स्टाइल शीट डाल देते हैं बूटस्ट्रैप का, क्योंकि डेट लिखेंगे तो वो ऑटोमेटिकली डेट उठा लेगा। देखिए ये आ गया आपका यहाँ पे। चलिए अब इसके बाद अगला ऑप्शन है हमारा सबमिट करने का। कैंसिल की तो मुझे कुछ ज़रूरत है ही नहीं, अगर मैं इसकी देखूं तो मुझे इसकी ज़रूरत है ही नहीं, रीसेट की भी ज़रूरत नहीं है, मेरे लिए खाली सबमिट का रिक्वायरमेंट है। चलिए ये सबमिट हो गया हमारा, और अगर हम इधर जाना चाहें तो हम फिर से इधर जा सकते हैं। तो पोस्ट का तो हमारा जो यूआई था वो यहाँ पे हो गया सेट, लेकिन हमने ये जो पोस्ट का यूआई है ये तो सेट कर लिया, और इसी तरीके से हमें एक चीज समझ में आ गई यहाँ पे कुल मिला के कि अगर हमें टेम्पलेट सेट करनी होती है Laravel में वो कैसे कर सकते हैं। इसके बाद अभी यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो ये आता है कि ये जो पेज है आपका, ये पेज आपका तब आना चाहिए जब यूजर ने लॉगिन किया हुआ है, क्योंकि अगर आप हमारा अभी लॉगिन का पेज देखेंगे जो कि ये रहा, तो जब तक यूजर यहाँ पे लॉगिन नहीं कर लेता तब तक तो वो अंदर ही नहीं जा सकता। और इसी के साथ मैं एक काम और करता हूँ, ये जो ऑप्शन है ना लॉगिन से, इन्हें भी हटा देता हूँ, मुझे इन सब चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं है। ये जो प्राइवेसी पॉलिसी, चलिए तो ठीक है, सेपरेटर इनको मैं हटाता हूँ, ये भी मैं हटाता हूँ, और फॉरगेट पासवर्ड भी मुझे नहीं चाहिए क्योंकि मेरा ये एडमिन पैनल है और मैं ये एज्यूम कर रहा हूँ कि अब एडमिन है तो उसको पासवर्ड तो उसका पता होगा, फॉरगेट पासवर्ड मैं दे ही नहीं रहा हूँ यहाँ पे। अच्छा बंद चला ही गया, बटन भी चला गया। आ, अच्छा ये रहा, ठीक है। तो ये लॉगिन का मेरे पास जो है ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा, ये हमारा लॉगिन फॉर्म हो जाएगा और इसको मैं बटन कर देता हूँ एक्चुअली में। ये हाइपरलिंक पता नहीं क्यों लिया इन्होंने, इसको हम कर देते हैं input type submit, name submit. चलिए ये सबमिट का यहाँ पे आ गया। रिक्वायर्ड फील्ड वैलिडेशन लगाना है या हमें कौन सा वैलिडेशन लगाना है वो हम आगे देखेंगे चल के। तो हमारा यहाँ पे देखिए ये मेन मेन चीज़ें हो गई कि हमारा लॉगिन का पेज तैयार हो गया और जो हमारा अंदर का पेज है वो तैयार हो गया। तो अगर मैं आपको सिंपल वर्ड्स में बोलूं तो हमारी जो एडमिन पैनल की थीम है वो हमारी यहाँ पे सेटअप हो गई। छोटी-छोटी चीज़ें हैं यहाँ पे, जैसे कि देखिए ये हमारे वेबसाइट का नाम होना चाहिए था, ये कैसे चेंज होगा। सेम चीज़ मेरे लॉगिन के टाइम पे भी आती है।
ये चीज़ों को, अच्छा ये टाइटल में आ रहा है बेसिकली, तो ये टाइटल मुझे डायनामिक कैसे करने होंगे, मुझे इनके चेंज कैसे करने होंगे, आ, उसके बारे में भी एक बार क्विकली देख लेते हैं। क्योंकि ये तो देखिए लेआउट का पेज है। अब अगर लेआउट का पेज है तो इसको कहीं से तो ये डेटा मिलेगा जो यहाँ पे आ रहा है। इसके लिए हमारे पास एक चीज़ होती है at the rate Y I E L D yield, और यहाँ पे हम कर देते हैं पेज टाइटल। रीलोड करेंगे एक बार देखेंगे तो फिलहाल तो ऊपर से आपका जो कुछ आ रहा था वो भी चला गया। अब चलते हैं हम आपके ये वाले पेज पे। यहाँ से अगर हम चाहें तो वो जो ऊपर वाला वेरिएबल था, यील्ड वाला था, उसकी जो वैल्यू है वो यहाँ पे हम सेट कर सकते हैं। कैसे करेंगे? एट द रेट सेक्शन और हमने डाला पेज टाइटल, यहाँ पे मैंने डाल दिया पोस्ट लिस्टिंग। चलेगा? नहीं चलेगा? बिल्कुल नहीं चलेगा। तो ये आना तो चाहिए। Okay okay okay, actually problem क्या है, हम लिस्ट वाले में चेंज कर दें इसलिए नहीं आ रहा है ये। ऐड वाला तो इधर है मेरा, तो मैं मैनेज पोस्ट कर देता हूँ। मैनेज पोस्ट गलत पेज में चेंज करेंगे तो देखिए कैसे आएगा। देखिए यहाँ हमारा ये आ गया और अगर मैं पोस्ट पे गया तो हमारा पोस्ट लिस्टिंग आ गया। तो ये भी आपके पास तरीका है, अगर आपको जब भी डायनामिकली डेटा पास करना होता है आपकी टेम्पलेट की फाइल में, तो आप कुछ इस तरीके से डेटा जो है पास बेसिकली कर सकते हैं। नाम भी जो हम यहाँ पे ले रहे हैं ये भी अगर हम चाहें तो हम हमारे लेआउट में डिफाइन कर सकते हैं। ये रहा हमारा लेआउट, क्योंकि हमें नाम तो पता है कि हमारा एक ही रहने वाला है, तो यहाँ पे भी अगर आप करना चाहें तो आप कर सकते हैं। लेट से हम कर देते हैं माई पोस्ट, माई ब्लॉग। तो ये आपका यहाँ पे इस तरीके से भी अपडेट करना चाहें तो आप कर सकते हैं बेसिकली। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा बेसिकली आज का वीडियो, जिसके बारे में हम लोगों ने अभी खाली ये डिस्कस करा है कि अगर हमें हमारी एडमिन पैनल को Laravel में डाल के सेटअप करना होगा तो हम उसे कैसे करेंगे। सो फ्रेंड्स, जो आज का वीडियो था मैं उसको यहीं पे कंप्लीट कर रहा हूँ। आप लोग एक बार इसको प्रैक्टिस करके देखिए। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, सबसे पहले तो लॉगिन का सेक्शन देखेंगे, उसके बाद देखेंगे कि हम लोग कैसे पोस्ट ऐड करते हैं एडमिन पैनल में और कैसे उसको हम जो हमारा ग्रिड है वहां पे डिस्प्ले कराते हैं। सो फ्रेंड्स, आई होप कि जो हमारा आज का वीडियो था वो आपको पसंद आया होगा। आपका कोई भी अगर कहीं पे क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है, तो आप प्लीज़ वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना प्रॉब्लम डालिए। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि आपके इश्यू को रिजॉल्व कर सकूं। Source Code अगर आपको चाहिए तो उसका लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, वहां से आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं।
Template जो है हमारी, इसका भी मैं आपको एक सेपरेट लिंक दे दूंगा, या फिर एक काम करेंगे, ये जो Source Code है उसी में मैं आपको फोल्डर डाल देता हूँ इसका, वहां से अगर आप डाउनलोड करना चाहें तो आप इसको भी वहीं से डाउनलोड कर सकते हैं। video फ्रेंड्स अगर पसंद आए आपको तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ उसे Subscribe भी कर लीजिए। Thank you.